आज हम आपके साथ सलगम की एक ऐसी रेसिपी शेयर कर रहे हैं ना, जिसे अगर आपने एक बार बना लिया तो आप इसे बार बार बनाइएगा। और अगर आपको सलगम बिल्कुल नहीं पसंद है तो ये खाने के बाद तो पक्का पसंद आने वाली है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सलगम को अच्छे से धोने के बाद इसे पील कर लेंगे। इसके बाद इसे छोटे छोटे पीसेस में हम कट कर लेंगे। अब पैन में तेल गरम करेंगे और सलगम को फ्राई करके हम अलग रख लेंगे। पैन से सारा एक्सेस ऑयल निकालेंगे और पैन में वापस से दो चम्मच तेल का ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक तेज पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो सूखी हुई लाल मिर्च और आधी छोटी चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे। इसके बाद एक बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हम अच्छे से भून लेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और एक कप टमाटर ऐड करेंगे। अब हम टमाटर को तब तक कुक करेंगे जब तक कि टमाटर थोड़े से सॉफ्ट नहीं हो जाते। इसके बाद अब हम इसमें स्वाद के अनुसार हल्दी, मिर्च, नमक और धनिए का पाउडर ऐड करेंगे। मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम इसे तब तक कुक करेंगे जब तक कि मसालों में से तेल नहीं छूट जाता। इसके बाद अब हम इसमें एक कप मटर ऐड करेंगे। साथ ही हमने जो सलगम फ्राई करके रखा हुआ था हम वो ऐड करेंगे। सलगम और मटर को मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। एक कप पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करने के बाद ढककर हम इसे तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे। अब ऊपर से हम थोड़ा सा गरम मसाला ऐड करेंगे और साथ ही बारीक कटा हुआ धनिया ऐड करके मिक्स कर लेंगे और हमारी shalgam matar ki sabji बनकर तैयार है। अब इसे गर्मा गर्म पराठों के साथ सर्व करिए। अगर आपने अब तक सलगम मटर की ये सब्ज़ी ट्राई नहीं की है तो ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और इसे अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल को भी अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए।